नमस्कार दोस्तों, मैं आचार्य निम्मी अरोड़ा आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल पर। मैं आपसे बहुत दिनों बाद मिल रही हूँ और इसका एक विशेष कारण भी बताऊंगी और आज का वीडियो भी मेरे इसी लाइव एक्सपीरियंस पर है कि आप अरिष्ट कैसे देखें। और ये सूत्र मैंने श्री वीपी गोयल जी की बुक जो जेम्स 108 है उसमें भी है सर की बुक में, और सर बहुत बार बता चुके हैं कि आप अरिष्ट कैसे देखें। तो आज का लाइव एक्सपीरियंस जो मेरे लिए रहा पिछले कुछ दिनों, मुझे हेल्थ इशू जो हुए, जिसकी वजह से आपके पास ये वीडियो भी बहुत समय के बाद आया है। आशा करती हूँ इसके लिए आपकी प्रार्थनाओं के कारण ही मैं शायद आपके सामने हूँ। आपकी वेल विशेस के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। आप सभी की शुभकामनाओं के साथ मैं आज का ये वीडियो शुरू कर रही हूँ। तो चलिए आज बात करते हैं अरिष्ट कैसे देखें, और साथ में ये मेरा लाइव एक्सपीरियंस भी है जो श्री वीपी गोयल जी की ट्रांजिट रूल से लिया गया है, how to सी अरिष्ट। ये लगन चार्ट है। लगन में कन्या राशि और साथ ही थर्ड हाउस में केतु और केतु लॉर्ड मंगल बैठे हैं। मित्रों, मुझे 11 दिसंबर को हार्ट का स्ट्रोक आया एंड इमीडिएटली हॉस्पिटल एडमिट हुई एंड uh, साथ ही मेरे स्टंट भी इमीडिएटली पड़े। डॉक्टर ने मुझे घर नहीं जाने दिया और उसी समय मुझे उन्होंने एडमिट कर लिया। तो आइए उसे देखें कि 11 दिसंबर को ऐसा क्या गोचर था जिसको देखने पे अरिष्ट का पता लगता है। सर का नियम है अरिष्ट देखना है तो केतु को देखें, केतु को D30 में देखें किस राशि में स्थित है। तो यहाँ आप इनका सर का जो नियम है अरिष्ट देखने के लिए D30 त्रिशांश वर्ग में केतु देखें किस राशि में स्थित है और उस राशि पर जब शनि या राहु केतु का गोचर होगा और दशा भी अरिष्ट ग्रह की होगी, रोग से संबंधित ग्रह की होगी, तो आपको हेल्थ इशू आएंगे या आपके ऊपर मृत्यु तुल्य कष्ट आएगा। तो इसको समझते हैं इस चार्ट से।
इस वक्त शनि की महादशा चल रही है। शनि में शनि में शनि में राहु, ये मेरा चल रहा है। एंड यहाँ पे हम देखें ट्रांजिट में शनि के ऊपर शनि का ट्रांजिट है, ये गोचर है। शनि के ऊपर शनि का ट्रांजिट है, गुरु के ऊपर गुरु का ट्रांजिट है और कन्या में मंगल और मीन राशि में राहु का गोचर चल रहा है। हमारे नेटल चार्ट में केतु वृश्चिक राशि में है, ये डी वन चार्ट है। अब 11 दिसंबर के दिन जो था उससे पूर्व देखेंगे D30 में केतु किस राशि में स्थित है। D30 में केतु वृश्चिक राशि में है, राहु केतु एक्सिस है और मंगल भी उसे देख रहा है, बुध भी देख रहा है और किसी अन्य की दृष्टि नहीं है। यानी हमने देखा राहु केतु एक्सिस में वृषभ एंड वृश्चिक राशि हमारी D30 में पीड़ित है। हम वृश्चिक राशि में देखें, नेटल चार्ट में भी केतु वृश्चिक में है, राहु वृषभ में है, शनि की नेटल चार्ट में भी केतु के ऊपर दृष्टि है। अब ये तो ऑलरेडी है, फिर अरिष्ट 11 दिसंबर को ही क्यों हुआ? क्योंकि दशा भी रोग भाव की थी, शनि के ऊपर शनि का गोचर, केतु का गोचर लग्न के ऊपर, और लग्न में तृतीय भाव का स्वामी केतु का स्वामी मंगल, यहाँ केतु मंगल एक साथ हो गए और यह मंगल 11 दिसंबर के दिन वृश्चिक राशि के ऊपर मंगल, सूर्य और 11 बजे के बाद चंद्रमा भी यहाँ अमावस लगा रहा था, जो मेरे हॉस्पिटल पहुँचने का टाइम था। उस वक्त चंद्रमा क्योंकि 29 डिग्री 37 मिनट का है, जो मैंने 11 दिसंबर का मॉर्निंग का चार्ट बनाया है 5:30 का, सूर्य को लगन में लेते हुए, लेकिन 11 बजे तक चंद्रमा वृश्चिक में था, अमावस लग गई थी। सूर्य, चंद्र, मंगल तीनों का गोचर केतु के ऊपर, वृश्चिक राशि के ऊपर, जो D30 की राशि है। नेटल शनि, ट्रांजिट शनि की दृष्टि भी थर्ड हाउस पर, और मंगल जो ऑलरेडी अष्टमेश है, अष्टम से अष्टम का स्वामी है, वह मंगल नेटल में उसके ऊपर केतु और ट्रांजिट में केतु के ऊपर मंगल। यहाँ पर शनि की दशा, केतु का अरिष्ट मुझे हॉस्पिटल भी ले गया और सर्जरी भी करा दी, जो मंगल और केतु के कारक हैं, और मेरे बॉडी में स्टंट भी डला, जो सुई है, कैंची है, जो काटती है, वो केतु का कार्य है। इस केतु के ट्रांजिट में लगन में होकर, थर्ड में होकर और मंगल केतु के ऊपर एक दूसरे का ट्रांजिट होना, ऊपर से अरिष्ट शनि पाप ग्रह की दृष्टि, इन सबने मिलकर उस दिन मुझे हार्ट का स्ट्रोक भी दिया, लेकिन मेरी जिंदगी बची। अब वो पूछे कैसे? क्योंकि लग्नेश बुध जो था ट्रांजिट के दिन धनु राशि में था और गुरु की दृष्टि, गुरु पर गुरु का गोचर मेष राशि में, गुरु की दृष्टि बुध पर थी। लगन पीड़ित था, लग्नेश पीड़ित नहीं था, यानी जीव की शरीर को पीड़ा थी, आत्मा को पीड़ा नहीं थी, इसलिए आत्मा यहाँ शरीर में सुरक्षित रही। और आपके सामने अब मैं वीडियो बना रही हूँ। आशा करती हूँ आपको ये ट्रांजिट का समझ आया होगा। अगर दशा भी छः आठ बारह में से किसी ग्रह की है, गोचर भी छः आठ बारह से रिलेटेड है, तो कृपया अपनी हेल्थ का ध्यान रखें और अपना आशीष बनाए रखें। Thank you so much.